नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन से कोई भी आपका कॉन्टैक्ट जो है डिलीट हो गया है और आप चाहते हैं कि डिलीट हुए सारे कॉन्टैक्ट को वापस जो है फिर से दोबारा फ़ोन में ला पाए, आप डिलीट हुए सारे कॉन्टैक्ट को फिर से अपने फ़ोन में रिकवरी करना चाहते हैं, तो आज का ये स्पेशल पूरा वीडियो आपके लिए है। पाँच साल पहले या एक साल पहले या पचास साल पहले या बीस साल पहले भी जो है आपके फ़ोन से कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाता है, फिर भी जो है आप उसको वापस ला सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, आपको एक ट्रिक फ़ोन में करना पड़ेगा, तब जाके जो है आप ये डिलीट हुए सारे कॉन्टैक्ट को फिर से दोबारा अपने फ़ोन में वापस जो है ला पाएगा। दोस्तों, काफ़ी बढ़िया ट्रिक और काफ़ी यूजफुल ट्रिक आया है। काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रहा है और इस ट्रिक का यूज कर रहा है। अगर ये ट्रिक आप भी अपने फ़ोन में लगाते हैं तो इस ट्रिक की मदद से आप भी जो है अपने फ़ोन से डिलीट हो चुके सारे कॉन्टैक्ट को फिर से दोबारा अपने फ़ोन में देख पाइएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो वीडियो को यहाँ से लाइक कर दें और शेयर पे टच करके इसे दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कर दें ताकि और भी लोग इस वीडियो को देख सके और ये ट्रिक सीखकर अपने फ़ोन में इस ट्रिक का जो है यूज कर सकें। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, नीचे जाके एक प्यारा सा कमेंट आपको यहाँ पे रिकवरी कॉन्टैक्ट लिखकर जो है भेज देना है। अगर आपको रिकवरी कॉन्टैक्ट लिखने नहीं आता है तो आप ए बी सी डॉट उनका कुछ भी जो है यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। अब आइए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आप यहाँ पे कमेंट कर दीजिएगा ना तो हमें पता चल जाएगा कि आप लोग में से कितने ऐसे व्यक्ति जो है वीडियो को लाइक किया है, दोस्तों के साथ शेयर किया है और मेरे वीडियो पे कमेंट करके मेरे चैनल को जो है फुल सपोर्ट किया है। तो जिस ट्रिक के बारे में हम बात कर रहे हैं ना, उस ट्रिक के जो ऐप का लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है मिलेगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पे टच करके क्या करना है, ऐप को फ़ोन में डाल लेना है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में हम डाल दिए ऐप का लिंक। अगर नए दोस्तों तो रेड बटन दबा के चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और घंटे दबा के और वाला बटन जरूर दबा दीजिएगा, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको हमेशा मिलता रहेगा। तो जब ऐप आप फ़ोन में डाल लीजिएगा ना दोस्तों और उसको ओपन कीजिएगा तो वो जो ऐप है इस तरह से आपके फ़ोन में ओपन होगा। काफ़ी बढ़िया ऐप है और ये आपके फ़ोन में काफ़ी अच्छा से वर्क भी जो है करेगा। दस साल पहले भी डिलीट हो गया ना कॉन्टैक्ट, उसको भी जो है आप यहाँ पे वापस ला पाइएगा और फिर से जो है आप उसका बैकअप बना पाइएगा। तो सबसे पहले करना क्या होगा, आपको यहाँ पे बैकअप पे टच करना है, ठीक है। अलाउ यहाँ पे दे देना है और यहाँ पे ईमेल चूज करना है। ध्यान रहे आपको ईमेल चूज करना है और बैकअप जो है कर देना है, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ पे पीडीएफ भी जो है ले सकते हैं। चलिए मैं बैक आता हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे प्रिंट या डिवाइस मेमोरी या ईमेल ये सब चूज कर सकते हैं। अगर आप डिवाइस मेमोरी लेते हैं तो यहाँ पे पीडीएफ भी जो है आप कर सकते हैं, लेकिन ईमेल पे सेंड करें तो वीसीएफ में ही जाएगा, ठीक है। तो आपको बैकअप यहाँ पे करना है, अलाउ आएगा, अलाउ आपको दे देना है। ये क्या करेगा जानते हैं, आपकी ईमेल आईडी में ये बैकअप जो है बना देगा। ये ईमेल आईडी हुआ और ये जो है आपका कॉन्टैक्ट यहाँ से जो है सेंड होगा, कंपोज होकर जाएगा। तो आपको यहाँ पे सेंड जो है कर देना है, ठीक है। अगर आप डिवाइस मेमोरी चूज करते हैं तो यहाँ पे पीडीएफ आप चूज कर सकते हो और बैकअप जो है इसका डिवाइस मेमोरी में पीडीएफ फाइल में जो है बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे बना सकते हो नो कॉन्टैक्ट फाइल। तो यहाँ पे मैं बैक आता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन मिलता है, अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप बैकअप में प्रिंट भी जो है कर सकते हैं। देख सकते हैं पीडीएफ में ये जो है प्रिंट होगा, ओपन होगा और यहाँ पे आप पीडीएफ में सारे कॉन्टैक्ट को जो है देख पाइएगा। तो यहाँ पे पीडीएफ में जो है ये प्रिंट भी जो है हो जाएगा। अब आते हैं बैक, यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलता है दोस्तों, सेटिंग में जाना है और रिकवरी ईमेल देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो है यहाँ पे एक ईमेल आईडी डाले हुए हैं और नोटिफाई टू बैकअप पे टच करना है और यहाँ पे नोटिफाई टू बैकअप वाला ऑप्शन जो है चूज करना है। सेलेक्ट लैंग्वेज में यहाँ पे इंग्लिश जो है आपको चूज करके रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, बैक आ जाना, ये आपके ईमेल आईडी पे जो है हमेशा यहाँ पे रीस्टोर करता रहेगा, ठीक है, मतलब बैकअप जो है बनाता रहेगा कॉन्टैक्ट। अगर आपके फ़ोन से डिलीट हो जाता है कॉन्टैक्ट तब कैसे ले जाएगा, तो इसको ऐप को अपने फ़ोन में डालकर री स्टोर टच करना है। री स्टोर कीजिएगा ना तो यहाँ पे फ्रॉम जीमेल का ऑप्शन आएगा जिस पे आपको टच करना है और यहाँ पे कॉन्टैक्ट टू जीमेल देख सकते हैं, जैसे कि कॉन्टैक्ट इस नाम से जो है यहाँ पे सेव होगा। आपको जीमेल पे टच करना है और आप जीमेल पे जो है आ जाइएगा तो यहाँ पे आपको जो है कॉन्टैक्ट नाम से एक फाइल मिलेगा जिस पे टच करके आप सारे को जो है फिर से यहाँ पे रिमूव अपने फ़ोन में कर पाइएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे दोस्तों फिर से जो है डिलीट हुए कॉन्टैक्ट को आप वापस जो है ला सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट नाम से इस तरह से जो है आपके गूगल ड्राइव में ये सेव होगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे जो है कॉन्टैक्ट को री स्टोर फोन में जो है कर सकते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इस एप्लीकेशन की मदद से जो है डाउनलोड करना चाहते हैं तो भी जो है आप यहाँ पे बैकअप कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो कैसा लगा, इससे जुड़ा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।